दोस्तों big billion days sale ख़त्म होने वाला है, बस दो तीन दिन बाकी है। मैंने परचेस कर लिया सैमसंग का galaxy S23। तो ये स्मार्टफोन मेरे को कितने रुपए में मिला, इसका अनबॉक्सिंग एंड इसका ओवरऑल एक्सपीरियंस कैसा है वो आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो ये देख सकते हो मैंने मंगाया है eight G B RAM and two fifty six G B वाला स्टोरेज एंड यहाँ पे क्रीम वाइट कलर मैंने मंगाया है। तो कुछ इस तरीके का इसका बॉक्स देखने को मिलता है। एंड बैक आप जाओगे तो इसकी जो प्राइसिंग लिखी है वो नाइन्टी सिक्स के लिखी है, जो कि सैमसंग हमेशा ज़्यादा ही लिखता है। एंड यहाँ पे यूनिट देख सकते हो, एक है, एक केबल के साथ आएगा, एक मैनुअल है, एक इजेक्शन पिन है एंड यहाँ पर उसके कुछ एड्रेस वगैरह दिया है सैमसंग का। तो अभी फ्लिपकार्ट ऑलरेडी आते हैं तो इन लोग ओपन करते हैं एक बार बॉक्स की, कोई स्कैम ना हो जाए। एंड यहाँ पे eight G B and two fifty six G B वाला वेरिएंट है। आपको एट जी बी और one twenty eight G B वाला वेरिएंट भी देखने को मिलेगा, लेकिन वहाँ पर आपको U F S three point one का स्टोरेज का स्पीड मिलेगा एंड यहाँ पर आपको फोर पॉइंट ज़ीरो, जो कि ऑन पेपर भी डबल स्पीड है इसका। तो यहाँ पर दोस्तों कुछ इस तरीके से बाद में आप ओपन कर लोगे तो ये रहा, आपको सबसे पहले फ़ोन देखने को मिलता है। तो यहाँ पर देख सकते हो कुछ इस तरीके से फ़ोन आता है, एक पेपर में आता है। तो इसको मैं साइड कर लेता हूँ। एंड ये अपना डब्बा है। फिर एक यूज़र मैनुअल आपको देखने को मिलता है। फिर उसके बाद यहाँ पे एक बॉक्स दिया है जिसके अंदर आपको U S B type to type C वाला केबल दोनों साइड वाला देखने को मिलता है। तो कोई भी एडेप्टर नहीं है। एंड यहाँ पर जो इसका एडेप्टर का टॉप स्पीड आपको देखने को मिलता है वो ट्वेंटी फाइव वॉट मैक्सिमम सपोर्ट करता है स्पीड। तो यहाँ पे आपको एक घंटा दस मिनट के अराउंड, एक घंटा बीस मिनट के अराउंड फुल चार्ज लग जाता है। तो बाकी ये रहा बॉक्स। एंड उसके बाद दोस्तों देख सकते हो कुछ इस तरीके से एक पेपर पीछे आता है। एंड यहाँ पर एक, तो मैंने ऑलरेडी इस पर एक स्क्रैच कार्ड लगा लिया है। एंड ये स्क्रैच कार्ड थोड़ा कॉस्टली आया, लोकल शॉप में भी तीन सौ रुपये का बेचते हैं, बिकॉज इसका जो अल्ट्रा सोनिक फिंगरप्रिंट है उसके लिए चाहिए रहता है। तो इसको मैंने सेटअप भी कर लिया है। एंड कुछ इस तरीके से दोस्तों इसका बॉडी आपको पहले दिखाता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो काफ़ी गुड लुकिंग बॉडी है। एंड यहाँ पर जब मैंने इसको हाथ में इन हैंड फील लिया तो इसका जो फॉर्म फैक्टर है, मैं ऑलरेडी यूज़ कर रहा था पिक्सल का सिक्स ए, जो कि सिक्स पॉइंट वन इंच था। एंड यहाँ पर दोस्तों अगर उसके साथ मैं कंपेयर करूँ तो ये देख सकते हो सिक्स पॉइंट वन इंच पिक्सल भी है और ये भी है, लेकिन फिर भी पिक्सल थोड़ा सा बड़ा है, देख रहे हो। तो यहाँ पर दोस्तों इसकी जो प्राइसिंग थी वो मैंने कल परचेज़ किया इसको, तो शाम को मैंने इसको बुक किया और दोपहर तक इसकी प्राइसिंग फोर्टी थ्री थी। तो अगर आपके पास एक्सिस का फ्लिपकार्ट वाला क्रेडिट कार्ड है तो आपको ये दो हज़ार रुपये डिस्काउंट हो जाता है, नहीं तो फोर्टी फाइव है।
तो अभी करंटली प्राइस 45 हो गई, मैंने थोड़ा लेट कर दिया एंड उसके बाद मैंने बुक कर दिया, तो मेरे को डिस्काउंट के साथ 43 के अराउंड मिला। एंड अगर आप दोपहर या उसके पहले करते तीन तारीख को तो आपको ये 41 तक आ रहा था अगर आपके पास एक्सिस का फ्लिपकार्ट क्रेडिट कार्ड होता। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने सोचा अभी मेरा जो फ़ोन था पिक्सल का सिक्स है उसमें कुछ इश्यूज़ आने लग गए थे एंड बीबीडी का अच्छा खासा डील था ये, तो मैंने परचेस करने का डिसीजन ले लिया। तो इसका जो कैमरा देख सकते हो 50 मेगापिक्सल प्लस 12 प्लस 10 ऐसा कुछ है कॉम्बिनेशन, तो वो सब भी हम लोग बाद में बात करेंगे। एंड फ्रंट का 16 मेगापिक्सल है, तो आप बैक से एट के थर्टी एफ पी एस तक मैक्सिमम रिकॉर्ड कर सकते हो और सारे लेंस से आप फोर के सिक्सटी एफ पी एस में रिकॉर्ड कर सकते हो, जो कि काफ़ी बढ़िया बात है। एंड यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो इसका जो एंड्रॉयड का वर्जन है वो एंड्रॉयड 14 के साथ देखने को मिलता है आउट ऑफ द बॉक्स। तो ये एंड्रॉयड 13 के साथ लॉन्च किया था 2023 के फरवरी में, जिसको 4 साल मेजर एंड्रॉयड अपडेट का प्रॉमिस किया है सैमसंग ने। तो ये करंटली एंड्रॉयड 17 तक जाएगा एंड यहाँ पर आपको और एडिशनली 1-2 साल सिक्योरिटी पैच का अपडेट भी देखने को मिलेगा। तो जो भी सैमसंग का एस ट्वेंटी फोर में ए आई ए आई किया सैमसंग ने, वो सारे फीचर्स सर्कल टू सर्च वगैरह सब कुछ इसमें देखने को मिल चुका है। एंड यहाँ पर वन यू आई 6.1 कुछ करंटली शायद चल रहा है इसके अंदर, तो काफ़ी स्मूथ है, वन ट्वेंटी हर्ट्स रिफ्रेश रेट है एंड डिस्प्ले भी काफ़ी गॉर्जियस डायनामिक एमोलेड जो इनका होता है वो है। तो ओवरऑल दोस्तों अगर आपका बजट जा रहा है 45 तक तो आप डेफिनेटली इसको परचेस करने का डिसीजन ले सकते हो। मुझे तो काफ़ी पैसा वसूल लगा डिवाइस, इसलिए मैंने परचेस कर लिया। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो डेफिनेटली आप ये फ़ोन को ले सकते हो। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, press the bell icon and finally guys thanks for watching, peace out.